आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
निम्न में से कौन सा एक दिष्टकारी परिपथ नहीं है, ये हमको बताना है। और परिपथ हमको चार दिए गए हैं, जी नहीं, तीन दिए गए, ए बी सी। चौथा विकल्प में कहा गया है कि इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो हमको देखकर बताना है कि क्या ए वाला जो परिपथ है या बी वाला है या सी वाला परिपथ है जो कि एक दिष्टकारी का परिपथ नहीं है, या फिर इनमें से कोई नहीं है, ठीक है। तो ये हमको बताना है। पहले परिपथ की चर्चा करते हैं। तो हम सभी परिपथ में क्या देख पा रहे हैं, एक प्राथमिक कुंडली दे दी गई है, एक द्वितीय कुंडली दे दी गई है, और ये जो चिन्ह बनाया गया है ये क्रोड को दर्शाता है, अर्थात यहाँ एक ट्रांसफार्मर दे दिया गया है। और ट्रांसफार्मर का कार्य क्या है, वोल्टता का नियमन या फिर उच्चावन करना, ठीक है। तो ये वोल्टता कम या फिर अधिक करके देगा हमको। तो ये प्रत्यावर्ती धारा पर कार्य करता है। इसका साफ अर्थ यह है कि हम निवेशी ले रहे हैं प्रत्यावर्ती धारा स्रोत या फिर प्रत्यावर्ती वोल्टता स्रोत, जिसकी वजह से धारा उत्पन्न होती है। तो यहाँ प्रत्यावर्ती वोल्टता है मतलब क्या है कि वोल्टता का आरेख खींचे तो वोल्टता समय के साथ अपना मान तथा दिशा दोनों परावर्तित करती है, ठीक है। अब मान और दिशा दोनों परावर्तित करती है, उस हिसाब से जो दिशा है तो हम दिशा के हिसाब से क्या बता सकते हैं कि यहाँ परिपथ चित्र में जो डायोड दिया गया है वो धारा को एक ही दिशा पर प्रवाहित होने की अनुमति देगी, दोनों दिशा पर नहीं। और प्रत्यावर्ती धारा जो है वो कभी इस दिशा पर तो कभी इसके विपरीत दिशा पर प्रवाहित होगी, ठीक। तो अग्रदिशिक होगी कभी ये डायोड और कभी डायोड जो है पश्चदिशिक होगी, तो धारा को इसी दिशा पर प्रवाहित होने की अनुमति देगी, पिछले दिशा पर प्रवाहित होने की अनुमति नहीं देगी। ये हमको याद रखना है। अब इसके बाद हल करते हैं तो ए पर देखते हैं, ए पर क्या है, जो भी धारा आएगी वो इस तरफ और इस तरफ क्रमशः गति करेगी धारा जो है वो, और ये लोड प्रतिरोध हमको दे दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, अगर धारा जो है वो घड़ी के घूमने की विपरीत दिशा अर्थात इस दिशा पर जा रही है तो ये अग्रदिशिक पर होगा, और यहाँ से इस तरीके से जाएगी तो ये संधि डायोड भी अग्रदिशिक ही होगा, ठीक है। अब दोनों अग्रदिशिक है तो धारा इस तरीके से जा सकती है, मतलब ये आरएल का प्रतिरोध, यहाँ चित्र बना ले ये आरएल, तो यहाँ पर धारा जाने की दिशा किस ओर हो जाएगी, कुछ इस तरीके से हो जाएगी। वापस विपरीत दिशा पर धारा प्रवाहित नहीं होगी क्योंकि उस दशा पर मतलब धारा के इस ओर आने पर ये भी जो है पश्चदिशिक हो जाएगा और ये भी पश्चदिशिक हो जाएगा, दोनों पश्चदिशिक हो जाएंगे तो धारा को केवल इस दिशा पर प्रवाहित होने की अनुमति देंगे। इस दिशा पर जब धारा प्रवाहित होने चाहेगी तो ये लोग अनुमति नहीं देंगे, ठीक है। तो यहाँ निवेशी जो सिग्नल है वो अगर हम देखें समय के सापेक्ष कुछ इस तरीके से रहेगा। निर्गत सिग्नल जो है वो अर्ध चक्र यहाँ दिष्टकारी के रूप में रहेगा, मतलब पूर्ण चक्र नहीं रहेगा, नीचे वाले जितने चक्र है वो हट जाएंगे, ठीक है। कुछ इस तरीके से प्राप्त हो सकता है। तो ये एक दिष्टकारी है, हालांकि अर्ध तरंग दिष्टकारी है लेकिन ये एक दिष्टकारी है। और प्रश्न में पूछा है दिष्टकारी नहीं है, तो ये हमारा गलत विकल्प है, ये तो दिष्टकारी है।
बी की देख लेते हैं तो बी पे चर्चा करते हैं, यहाँ धारा जो है प्रत्यावर्ती रूप से इस ओर और उसके विपरीत ओर प्रवाहित होना चाहेगी। तो जब धारा इस ओर प्रवाहित हो रही है तो ये डायोड अग्रदिशी के आगे प्रवाहित होने की अनुमति देगा। ये धारा लोड प्रतिरोध से होकर इस डायोड पर जाएगी तो ये डायोड पश्चदिशिक हो जाएगा। पश्चदिशिक हो गया मतलब ये धारा को प्रवाहित होने की अनुमति नहीं देगा और धारा प्रवाहित ही नहीं हो रही मतलब इस डायोड से भी होकर धारा नहीं आई होगी, ठीक है। तो यहाँ धारा नहीं आई। अब धारा जो है विपरीत दिशा पर प्रवाहित हो रही तब की स्थिति पर देखते हैं तो इस डायोड से तो आगे बढ़ गई, अग्रदिशिक है, लोड प्रतिरोध से भी आगे बढ़ गई, ठीक। अब इस डायोड में आके ये पश्चदिशिक हो गई तो आगे नहीं बढ़ पाएगी और आगे नहीं बढ़ पाएगी तो धारा यहाँ तक भी नहीं आ पाएगी। तो इस तरीके से किसी भी दशा पर धारा के इस मान के लिए और धारा के इस मान के लिए किसी भी दिशा पर धारा प्रवाहित नहीं हो रही है तो यह एक दिष्टकारी नहीं है। यहाँ लिख देते हैं, यह दिष्टकारी परिपथ नहीं है, ठीक। ये धारा को प्रवाहित होने की अनुमति ही नहीं दे रहा है और हमको धारा चाहिए एक ही दिशा पर चाहिए, तभी हम उसको दिष्टकारी कहते हैं, ठीक। तो प्रश्न पूछा था कौन सा दिष्टकारी परिपथ नहीं है, तो हमारा उत्तर क्या है, विकल्प क्रमांक बी जो है वह दिष्टकारी परिपथ नहीं है, जो कि इस रूप में हमको दिया हुआ है, क्योंकि यहाँ पर दोनों डायोड जो है धारा के किसी भी दिशा के मान के लिए कोई एक डायोड पश्चदिशिक हो जा रहा है। विकल्प सी पर देखते हैं तो विकल्प सी पर भी डायोड कुछ उसी तरीके से संलग्न है, लेकिन लोड प्रतिरोध इनके मध्य ना होकर के इनके मध्य से एक टर्मिनल निकाला गया है, उसमें लोड प्रतिरोध का एक सिरा है और दूसरा सिरा जो है वो कुंडली के मध्य से एक टर्मिनल या फिर संधि ले ली गई है, वहां से संलग्न है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, जब धारा जो है इस कुंडली से कुछ इस तरीके प्रवाहित होना चाहेगी तो धारा इस ओर निकलेगी, ये अग्रदिशिक हो गया, यहाँ से आएगी, तो यहाँ से धारा जो है वो यहाँ से लोड प्रतिरोध से होते जाएगी और यहाँ तक पहुंच जाएगी, ठीक है। अब धारा के विपरीत दिशा पर देखें तो धारा विपरीत दिशा से इस ओर से निकलेगी और ये डायोड अग्रदिशिक हो जाएगा, आगे जाने की अनुमति देगा और ये लोड प्रतिरोध से होते हुए वापस मध्य पर पहुंच जाएगी। तो ये पूर्ण तरंग दिष्टकारी है दोस्तों, ये दिष्टकारी तो है ही, साथ ही साथ ये पूर्ण तरंग दिष्टकारी है। इसके लिए चित्र बनाए यदि तरंगों का, ठीक है, तो किस तरीके से बना सकते हैं, चलिए देखते हैं। निवेशी हमारा सिग्नल किस तरीके से रहता है, कुछ इस तरीके से निवेशी रहता है, निर्गत हमको मिलेगा तो जो निवेशी में नीचे आ रहा था वो भी पूरी तरीके से ऊपर ही मिलेगा, तो कुछ इस तरीके से हमको निर्गत मिलेगा निवेशी के लिए। तो ये पूर्ण तरंग दिष्टकारी हो गया, मतलब पूरे तरंग का दिष्टीकरण ये कर रहा है। तो विकल्प सी भी एक दिष्टकारी है, जो कि दिए गए प्रश्न के लिए गलत विकल्प है, क्योंकि सही विकल्प में हमको क्या चुना था, जो परिपथ दिष्टकारी नहीं है वो हमने चुना हुआ है, और हमारा उत्तर क्या है, विकल्प क्रमांक बी, क्योंकि यह दिष्टकारी परिपथ नहीं है। डी पे दिया इनमें से कोई नहीं तो वो गलत हो जाएगा, विकल्प बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।